हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे channel BB banking for beginners में, जहां मैं आज आपके लिए एक Gradeup और Oliveboard में एक ऑनेस्ट रिव्यू लेकर आया हूं। जैसा कि मैं खुद मॉक दे रहा हूं तो मैं आपको बता सकता हूं। देखिए, अभी तक जो भी मैंने मॉक दिया है Gradeup Oliveboard में, तो मुझे Oliveboard से अच्छा मॉक मुझे Gradeup का लगा, हाई लेवल का लगा। मुझे Oliveboard का लेवल थोड़ा कम लगा, क्योंकि मैंने देखा है Oliveboard में लोग 85, 80 प्लस भी कर रहे हैं मार्क्स, तो उनका परसेंटाइल 95, 96 ही बन रहा है। और Gradeup में आप 70 भी मार्क्स कर रहे हैं तो आपका लगभग परसेंटाइल 96, 97 बन जा रहा है इस हिसाब से। और Gradeup में इंग्लिश काफ़ी अच्छा आ रहा है। और ये मैं सिर्फ IBPS clerk के लिए कह रहा हूँ, क्योंकि मैं क्लर्क का ही अभी दे रहा हूँ, इसलिए मैं ये बता रहा हूँ, क्योंकि बाकी मैं जो नहीं दिया हूँ उसका मैं नहीं बताऊँगा। और तो एक तो एक तो ये हुआ। और मैंने I R R B P O में भी और पिछले जो भी मैंने मार्क्स एग्ज़ाम दिए उसमें भी R R B P O वगैरह में भी Gradeup का मुझे मॉक का लेवल बहुत सही लगा। क्वेश्चन टाइप ऑफ वेराइटीज़ वगैरह ये सारे देखा जाए तो Gradeup में काफ़ी अच्छा आ रहा है। और एक और वे है जिसमें आप कह सकते हैं, देखिए Oliveboard का आप अगर जो ट्वेल्थ मंथ का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको लगभग ये दो हज़ार अठारह सौ के आसपास पड़ेगी, जबकि Gradeup का जब मैंने लिया था तो मुझे तीन सौ ही रुपये पड़ा था। हाँ, तीन सौ पड़ा था। तो कंपैरिजन में आपके लिए इकोनॉमिकल भी है Gradeup, Oliveboard काफ़ी महंगा भी है। हाँ, ये अब मेंस का मैं नहीं बता सकता, क्योंकि मेंस का हम Oliveboard का दिए थे तो वो मुझे ज़्यादा टफ लगा था कंपैरिजन टू Gradeup। तो मेंस के लिए, लेकिन हर आदमी आज के टाइम दो टेस्ट सीरीज पे मतलब बिलीव कर रहा है, तो आप एक Gradeup के साथ जा सकते हैं, आप एक Oliveboard के साथ जा सकते हैं। तो ये मेरा रिव्यू रहेगा। मेरा Gradeup में काफ़ी अच्छा मुझे लगा। बाकी अब आप देख सकते हैं ओली Gradeup थोड़ा इकोनॉमिकल भी है, Oliveboard भी बढ़िया है, लेकिन मैं Gradeup दे रहा हूँ और इसका मैं कंपैरिजन कर रहा हूँ तो मुझे Gradeup ज़्यादा अच्छा लगा, लेवल भी अच्छा लगा। तो अब जैसे आप करें, मेरे मेरे हिसाब से तो Gradeup ठीक है। Thank you.